जय हिंद साथियों, मैं वीरेंद्र स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel SSC maker पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपी पुलिस री एग्जाम आपकी तेईस तारीख से होने वाली है। ऐसे में देखो भाई, आपके लिए एग्जाम सिटी की अनाउंसमेंट हो चुकी है, यानी कि आज आज शाम से पाँच बजे से आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके अपनी एग्जाम सिटी यहाँ पे चेक कर सकते हो और उसके हिसाब से आप अपना जो है एग्जाम देने का प्रबंध यहाँ पे कर सकते हो। तो बिल्कुल भाई, आज शाम से पाँच बजे से आपकी लिंक जो है एक्टिव हो चुकी है। तो आप सभी बच्चे क्या करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे और वहाँ पे जाकर अपना एग्जामिनेशन जो आपका सिटी है ना वो आप चेक कर सकते हो, ताकि आपको एग्जाम देने में कोई यहाँ पे दिक्कत ना आए। तो पहले ही आप अपना इंतजाम कर सकते हो। इसके लिए भाई आपकी एग्जाम सिटी की अनाउंसमेंट पहले ही हो जाती है, ठीक है। तो आप सभी बच्चे जाइए। इसका देखो ऑफिशियल आपका जो नोटिस भी आ चुका है वो भाई ये है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस हेतु संख्यक विज्ञप्ति दिनांक तेईस बारह दो हज़ार के अनुक्रम में लिखित चौबीस पच्चीस यानी कि तेईस चौबीस पच्चीस अगस्त को आपको और तीस और इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को दस बजे से मध्याह्न बारह बजे तक, अपराह्न तीन बजे से शाम पाँच बजे तक, यानी कि आपकी जो एग्जाम होगी वो दो पालियों में होगी। एक तो सुबह दस से बारह बजे और दूसरी पाली होगी शाम को तीन से पाँच बजे, यानी कि हर दिन आपकी दो पालियों में एग्जाम होगी। पाँच दिन साथ ही आपकी एग्जाम चलेगी, यानी कि टोटल दस पालियों में आपका पेपर हो जाना है, ठीक है। तो ये साथी सभी बच्चे नोट करेंगे। सभी अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा तिथि, जनपद, नगर सूचना, यानी कि आपकी जो एग्जामिनेशन सिटी है उसकी लिंक भर्ती बोर्ड की वेबसाइट आपको देखो S T P S T T P S U P P B P P, ठीक है, U P P B P B dot government dot in पर दिनांक सोलह आठ दो हज़ार तेईस को साढ़े पाँच बजे प्रदर्शित किया जाएगा। अभ्यर्थी अपना पंजीकरण संख्या यानी कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एवं जन्मतिथि यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपको क्या क्या चाहिए उसके आपके लिए रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए और आपका डेट ऑफ बर्थ चाहिए, उसके द्वारा आप भाई अपना एग्जाम सिटी यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। माध्यम से लॉगिन करके अपनी लिखित परीक्षा की परीक्षा जनपद नगर सूचना पर्ची को डाउनलोड करके चेक कर ले। अभ्यर्थी इनमें से दिए गए निर्देशों के साथ साथ इस भर्ती की विज्ञप्ति दिनांक तेईस बारह दो हज़ार तेईस को भी पढ़े, ठीक है। अभ्यर्थी कृपया ध्यान दें कि यह आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस की लिखित परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र नहीं है। अभ्यर्थियों की सूचना के लिए यह उस जनपद के आवंटन के लिए एक अग्रिम सूचना है जहां परीक्षा के अंदर स्थित होंगे। बिल्कुल देखो, ये कोई प्रवेश प्रवेश पत्र नहीं, यानी कि ये एडमिट कार्ड नहीं है आपका, ये भाई एडमिट कार्ड नहीं है, क्या है ये ओनली एग्जाम सिटी आपको बताता है कि आपकी यहाँ एग्जाम होने वाली है। तो आप अपना उसके हिसाब से प्रबंध चार पाँच दिन पहले ही कर लो। उसके लिए भाई एग्जाम सिटी पहले ही आपको बता दी जाती है, ताकि बाद में एकदम से आपको एग्जाम सिटी आ जाती है तो उसके बाद में आपको बिल्कुल यहाँ पे जो है यहाँ पे दिक्कत ना हो, उसके लिए पहले ही आपको क्या बता दी जाती है, एग्जाम सिटी बता दी जाती है।
जो आपका एडमिट कार्ड होगा वो एडमिट कार्ड भाई कुछ दिन बाद आएगा, यानी कि एग्जाम से दो या तीन या चार दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आता है। अभी आपको सिर्फ एग्जाम सिटी ही बताई जा रही है, ठीक है। आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 को लिखित परीक्षा का प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड अभ्यर्थी की परीक्षा तो निर्धारित तीन दिन पहले, यानी कि जो आपकी एग्जाम डेट होगी ना, वहां पे देखो आपकी एग्जाम सिटी वाले उस नोटिस में क्या लिखा होगा, आपकी एग्जाम डेट भी लिखी होगी, यानी कि इस दिन आपकी एग्जाम होनी है और यहाँ पे आपकी एग्जाम होनी है, इस पाली में आपकी एग्जाम होनी है, ठीक है। ये वहां पे आपको देखने को मिलेगा। तो उसके आधार पर भाई आपकी जो एग्जाम, मान लो कि आपकी एग्जाम चौबीस तारीख को है, ठीक है, तो उससे तीन दिन पहले यानी कि 21 तारीख को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। किसी बच्चे की एग्जाम 30 तारीख को है, किसी बच्चे की एग्जाम 30 तारीख को है तो भाई उसका एडमिट कार्ड जो है 27 तारीख को आएगा, यानी कि जिस दिन उसका एग्जाम होगा उससे तीन दिन पहले ही भाई एडमिट कार्ड आपका आएगा, ये आपको मान के चलना है, ठीक है। तो ये देखो, ये आपको, आपको क्या करना है चाहिए क्या, देखो दो चीजों की आवश्यकता है, एक तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और एक आपकी डेट ऑफ बर्थ। उसके आधार पर आप जो है अपना एग्जाम सिटी चेक कर सकते हो और उसके बाद तो आपकी सारी लिस्ट वहां पे आई जाएगी। बिल्कुल उसको आपको सेव करके रखना है ताकि आप एडमिट कार्ड Download करो तब आपको कोई दिक्कत न आए, ठीक है। तो ये देखो ट्वीट भी यहाँ पे करा गया है आपका Uttar Pradesh police recruitment board द्वारा। देखो दिनांक तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस, इकतीस को आपको आयोजित होने वाली जो आपकी परीक्षा है, बिल्कुल अभ्यर्थी की सहायता तो हेल्पलाइन नंबर आपको, ये हेल्पलाइन नंबर आपको दिया गया है। देखो आपको कोई भी दिक्कत आ रही है एग्जाम सिटी Download करने में, एग्जाम एडमिट कार्ड Download करने में कोई भी दिक्कत आपको आ रही है तो मेरे भाई आप जो है इन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हो। और, और यह, यह नंबर 16 अगस्त 2024 से प्रातः से क्रियाशील है। अभ्यर्थी परीक्षा संबंधित समस्याओं के लिए उक्त हेल्पलाइन नंबर का संपर्क कर सकता है। यानी कि आपको जो भी कोई दिक्कत आ रही है परीक्षा संबंधित, आप जो है इन हेल्पलाइन नंबर को नोट कर लीजिए और इन पर आपको जो है कॉल करके अपनी जो भी समस्या है उसका समाधान पा लेना है। तो भाई सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, तो बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपके लिए थी। तो आप सभी बच्चे बस अब एक काम है, आप अपनी पढ़ाई में लगे रहो, क्योंकि ये छोटी सी जानकारी देना जरूरी था ताकि सभी बच्चों तक ये जानकारी पहुंच सके। आपको क्या करना है, अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। जो चीज़ें पढ़ रहे हो उसको दुगनी रफ्तार से पढ़ना चालू कर दो, जितना ज़्यादा रिविजन हो सके करना चालू कर दो, क्योंकि भाई ये रिविजन का ही समय है, इसके बाद आपको रिविजन करने का समय नहीं मिलेगा। जितना तीन चार दिन में हो सके उतना रिविजन कर लो भाई। SSC maker पे देखो आपकी पंद्रह दिन पंद्रह मैराथन के माध्यम से आपको सारा सिलेबस कवर करा रखा है। तो जिस बच्चे ने अभी तक सिलेबस भी कवर नहीं कराया, कि कुछ टॉपिक उसके छूट गए हैं, तो वो क्या करेगा भाई, SSC maker के यूट्यूब चैनल पे जाएगा और वहां पे जाके भाई देखो प्लेलिस्ट आपकी पड़ी हुई है, प्लेलिस्ट देखो पूरी बनी हुई है। देखो प्लेलिस्ट आपकी मैथ की प्लेलिस्ट है, हिंदी की प्लेलिस्ट है, सभी सब्जेक्ट की भाई आपकी प्लेलिस्ट यहाँ पे बनी गई है। तो बिल्कुल आप अगर मैथ में किसी टॉपिक में डाउट फील करते हो तो मैथ की प्लेलिस्ट वहां पे पड़ी हुई है, जाइए और उस टॉपिक को ढूंढिए और उसको देखना चालू कर दीजिए। मात्र दो घंटे में आपको टॉपिक का रिवीजन हर एक क्लास में कराया जा रहा है।
एक टॉपिक का रिवीजन आप कर सकते हो मात्र डेढ़ से दो घंटे में। बिल्कुल आपको पूरे टोकरी टॉपिक की आपको समरी मिल जाएगी और आप जो है एक टॉपिक में अपने आप को कॉन्फिडेंट फील करोगे वो वीडियो देखने के बाद। तो सभी को भाई जाना है और SSC maker के यूट्यूब चैनल पे, वहाँ पे देखो आपके प्रैक्टिस सेट भी चल रहे हैं साथी, प्रैक्टिस सेट भी मेरे भाई आपके चल रहे हैं। तो शाम को पाँच बजे, शाम को पाँच बजे अपनी मैथ की क्लास होती है। तो देखो चार पाँच दिन आपके बचे हैं, तो आपको हो सके जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आपको करनी है तो शाम को पाँच बजे मैथ के प्रैक्टिस सेट के लिए आपको सभी बच्चों को जुड़ना है और अपने जो है यहाँ पे सिलेक्शन को निश्चित करना है। ठीक है साथी, छोटी सी जानकारी थी आपको हमने दी है, तो बिल्कुल ऐसी कोई जानकारी आगे आएगी तो वो आपके लिए लाते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों तक इस इन्फॉर्मेशन को आपको पहुंचाना है और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके ये बताना कि आपको कोई दिक्कत आ रही है तो वो आप सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, सभी के रिप्लाई SSC maker द्वारा आपके दिए जाएंगे। ठीक है साथी, धन्यवाद। आज के लिए इतना रखते हैं, मिलते हैं आपसे फिर कभी। बिल्कुल धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।